आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी यूपी और बिहार की फेमस Sattoo Ka paratha और साथ में भुने हुए टमाटर की चटनी। इसे आप breakfast में या फिर डिनर में बना सकते हैं, परफेक्ट कॉम्बो है। और आपको पता है Sattoo Ka paratha बहुत ही हेल्दी है। जब आप इसे भुने हुए टमाटर की चटनी के साथ खाएंगे तो इसका स्वाद आपका दिल जीत लेगा और ये आपकी पूरे फैमिली को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए आज की मज़ेदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं बनाना। तो Sattoo Ka paratha बनाने के लिए सबसे पहले हम डो तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पे एक बर्तन में 2 कप गेहूं का आटा लिया है। आटा यहाँ पे आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हैं। इसमें हम डालेंगे स्वाद के अकॉर्डिंग नमक और नमक डाल करके इसे पहले अच्छे से मिला देंगे। नमक को पूरे आटे में मिक्स करने के बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए डो तैयार करेंगे। जैसे हम नॉर्मल रोटी या फिर चपाती के लिए डो तैयार करते हैं उसी तरीके से हमें यहाँ पे डो बना लेना है। तो पानी जो है वो थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे ताकि हमारा डो जो है वो ज़्यादा गीला नहीं हो। सेमी सॉफ्ट डो हम बनाकर तैयार करेंगे, ना ज़्यादा सॉफ्ट रखेंगे और ना ज़्यादा टाइट रखेंगे। तो कुछ इस तरीके से मैंने डो बनाकर तैयार कर लिया है, ये देखें। तो यहाँ पे हमारा डो जो है वो रेडी है। तो अब यहाँ पे हम डो को कवर कर देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए इसे हम रेस्ट पे रख देंगे। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो अब मैंने यहाँ पे लिया है एक बाउल और इसमें हम डालेंगे Sattoo 1 कप। आप यहाँ पे अपनी ज़रूरत के हिसाब से ले लीजिएगा, मैं 1 कप इस्तेमाल कर रही हूँ। साथ में हरी मिर्च ऐड कर लेंगे बारीक चॉप किया हुआ। आप जितना तीखा खाते होंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हरी मिर्च ऐड कर लीजिएगा। 2 से 3 बड़ा चम्मच इसमें ऐड कर लेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और इसी के साथ में ऐड कर लेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन और साथ में अदरक। आप चाहें तो अदरक लहसुन को क्रश करके भी डाल सकते हैं या फिर इस तरीके से बारीक काट करके भी यूज़ कर सकते हैं। बारीक चॉप किया हुआ फ्रेश हरा धनिया ऐड कर लेंगे मुट्ठी भर जितना। और इसी के साथ में ऐड करेंगे 1/4 चम्मच अजवाइन। अजवाइन से डाइजेशन बहुत अच्छा होता है। और साथ में ऐड करेंगे 1/4 चम्मच मंगरेल जिसे कलौंजी कहते हैं। 1 चम्मच यहाँ पे नींबू का जूस ऐड करेंगे, इससे बहुत ही चटपटा फ्लेवर आएगा हमारे पराठे में। और 1 चम्मच इसमें ऐड कर लेंगे कच्चा सरसों का तेल, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है पराठे में, तो इसे आप ज़रूर ऐड कर लीजिएगा। और लास्ट में डालेंगे हम नमक स्वाद के अनुसार और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो पहले यहाँ पे सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद हमें जितना ज़रूरत होगी पानी का उतना हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी अचार का मसाला डाल सकते हैं, आधा चम्मच। इससे पराठे का टेस्ट बहुत ही चटपटा आता है। मैं यहाँ पे Lemon juice का यूज़ कर रही हूँ, इसीलिए मैंने अचार का मसाला नहीं डाला है, आप चाहें तो डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम थोड़ा सा पानी यूज़ करेंगे। पानी जो है वो हल्का सा हमें डालना है, लगभग 1 से 2 चम्मच जितना ही, ज़्यादा पानी का इस्तेमाल हमें नहीं करना है। और इसे खूब अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद इस तरह से हम मुट्ठी बांध करके देख लेंगे। तो ये मुट्ठी बंध रही है तो यहाँ पे हमारा जो Sattoo है एकदम परफेक्ट है।
तो अब हम चलते हैं टमाटर की चटनी बनाने के प्रोसेस में। इसके लिए हम टमाटर को पहले गैस पे भुनेंगे। तो यहाँ पे गैस ऑन कर दिया है मैंने और इसके ऊपर हम एक जाली रख देंगे ताकि हमें टमाटर को भुनने में आसानी हो। यहाँ पे मैंने चार लाल टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के। आप यहाँ पे चटनी जितना बनाना चाहते हो उतना टमाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्लेम को हम मीडियम में करेंगे और इसे हम सिकने देंगे। जब ये हल्का सा एक तरफ सिक जाएगा उसके बाद इसे हम पलट देंगे और इसी तरीके से हम अलटते पलटते हुए टमाटर को अच्छे से भूनेंगे। फ्लेम को आप पूरे प्रोसेस में मीडियम में रखिएगा ताकि टमाटर जो है वो अच्छे से भुने, कहीं से भी ये कच्चा नहीं रहे और चटनी बनाने में हमें बहुत आसानी हो। तो देख सकते हैं हमने टमाटर को भून लिया है। बहुत ही टेस्टी ये चटनी बनती है। Sattoo Ka paratha और भुने हुए टमाटर की चटनी परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। तो अब यहाँ पे हमारे टमाटर जो है वो अच्छे से भुन चुके हैं। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए उसके बाद इसका छिलका जो है हमें निकाल लेना है। तो बहुत ही आसानी से ये रिमूव हो जाते हैं, ये देख सकते हैं। तो सभी टमाटर के छिलकों को हम इसी तरीके से निकाल लेंगे। इसे आप पानी से ना धोएं, नहीं तो इसका जो स्मोक फ्लेवर है भुने हुए टमाटर का वो निकल जाएगा और चटनी का स्वाद जो है ना वो अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पे हमें ऐसे ही इसे निकाल लेना है छिलका को, इसे पानी से वॉश नहीं करना है। तो यहाँ पे मैंने छिलके निकाल लिए हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे कि चाकू की मदद से इसे कट कर लेंगे और छोटे-छोटे पीसेस में इसे कट करेंगे ताकि हमें इसे मैश करने में आसानी हो। तो यहाँ पे टमाटर जो है वो इस तरीके से हम काट लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सभी टमाटरों को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है ताकि इसे मैश करने में आसानी हो। और हम हाथों से ही यहाँ पे टमाटर को मैश करेंगे। मैश करने के लिए ना तो हम मिक्सर का इस्तेमाल करेंगे और ना ही इमाम दस्ते का। इससे स्वाद जो है बहुत ही अच्छा आता है टमाटर की चटनी का। तो हाथों से मैंने यहाँ पे मैश कर लिया, ये देख सकते हैं बहुत ही बारीकी से ये मैश हो जाते हैं। उसके बाद हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो भुने हुए टमाटर हैं तो ये बहुत आसानी से मैश हो जाएंगे और ये चटनी देख सकते हैं कितना परफेक्ट लग रहा है देखने में। और अब इसमें हम ऐड कर लेंगे बारीक चॉप करके हरी मिर्च। हरी मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से ले लीजिएगा जितना आपको तीखा पसंद होगा। चार से पाँच लहसुन की कलियों को हम ग्रेट करके ऐड करेंगे। आप चाहें तो बारीक काट करके भी डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार इसमें हम नमक ऐड करेंगे और दो चम्मच इसमें बारीक चॉप करके प्याज ऐड कर लेंगे। सभी चीज़ों को हम यहाँ पे कच्चा ऐड करेंगे। लास्ट में ऐड कर लेंगे हरा धनिया और सरसों का ऑयल। सरसों का तेल इस रेसिपी की जान है तो आप इसमें ज़रूर ऐड कर लीजिएगा। और सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हमारी बहुत ही टेस्टी चटपटी सी चटनी बनकर तैयार है भुने हुए टमाटर की, जो सत्तू के पराठे के साथ एकदम परफेक्ट जाती है। तो ये चटनी तैयार है, इसे रख देते हैं। अब हम चलते हैं पराठे बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने डो को रेस्ट होने के लिए रख दिया था। डो हमारा काफ़ी अच्छे से रेस्ट हो गया, फूल गया है। इसे हम थोड़ा सा गूँथ लेते हैं, यानी कि मिला लेते हैं। उसके बाद हम इसकी लोया बनाएंगे। तो जैसे हम नॉर्मल पराठे के लिए लोया बनाते हैं उसी तरीके से हमें यहाँ पे सभी लोए को बनाकर तैयार कर लेना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो चलिए अब इसे हम रोल करेंगे। तो रोल करने के लिए चकले में रखेंगे, थोड़ा सा हम लोया को चिकना कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम सूखा लगाएंगे।
तो थोड़ा सा सूखा लेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे कि उंगलियों को आगे पीछे इस तरीके से घुमाते हुए हम एक कटोरी का शेप देंगे। बहुत ही आसान है इसे बनाना। कोई भी पराठे जब हम बनाते हैं तो इसी तरीके से हम स्टफिंग को भरते हैं। तो एक कटोरी बना लेना है और जो हमने Sattoo का जो मसाला बना करके रखा हुआ था चटपटा सा, उसे हमें यहाँ पे भरना है दो से तीन चम्मच। अच्छे से दबा दबा करके भरेंगे ताकि ये बाहर नहीं निकले और स्टफिंग को हमें अच्छे से कवर करना है। ये देख सकते हैं, घुमाते हुए हमें अच्छे से इसे कवर कर देना है। जैसे हम नॉर्मल कोई भी स्टफिंग पराठे बनाते हैं उसी तरीके से इसे भी हमें स्टफ़ करना है। उसके बाद हमें क्या करना है, थोड़ा सा हम इसके ऊपर सूखा लगा देंगे और इसे पहले उंगलियों से प्रेस करके अच्छे से फैला देंगे। तुरंत बेलन का इस्तेमाल हमें नहीं करना है, नहीं तो पराठे जो है ना वो फट जाएंगे। पहले इसे फैला देंगे, उसके बाद हमें हल्के हाथों से इसे रोल करना है ताकि हमारे पराठे जो है वो फटे नहीं और बाहर Sattoo निकले नहीं। तो यहाँ पे इस तरीके से हमें हल्के हाथों से रोल कर लेना है, ये देख सकते हैं। तो बहुत ही आसानी से ये रोल हो जाते हैं। तो अब चलते हैं हम इसे सेकने के प्रोसेस में। तो तवा हमने गर्म होने के लिए रख दिया था। फ्लेम को हम यहाँ पे मीडियम में रखेंगे और पराठे को हम मीडियम फ्लेम में ही सेकेंगे। जब ये हल्का सा एक तरफ सेक जाएगा उसके बाद इसे हम पलट देंगे। दूसरे साइड भी हम इसी तरीके से सेक लेंगे और दूसरे साइड सेकने के बाद इसे पलट करके और ऑयल या फिर घी का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पे ऑयल डाल करके दोनों तरफ से इसे अच्छे से अलटते पलटते हुए पराठे को एकदम अच्छा सा कलर आने तक इसे सेक लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पराठे जो हैं कितने परफेक्ट फूले हैं और कलर देखिए कितना बढ़िया आया है। तो मेरे तरीके से बनाएंगे तो पराठे एकदम मस्त बनेंगे, फूले फूले, और बनाना भी इसे बहुत आसान है। सेम इसी तरीके से हम सभी पराठे को सेक लेंगे और इसे हम सर्व करेंगे ये भुने हुए टमाटर की चटनी के साथ। परफेक्ट कॉम्बिनेशन है भुने हुए टमाटर की चटनी और Sattoo Ka paratha. Sattoo Ka paratha या फिर Sattoo की लिट्टी यूपी और बिहार की जान है और इसे बनाना भी बहुत आसान है और इसका स्वाद जो है ना वो आपकी पूरे फैमिली को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो पर्सनली मेरे कहने पे आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो रेसिपी को ट्राई करें, फिर ये आपको कैसा लगेगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसी और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Bye, take care, thanks for watching.